फोल गाइस के FPS को बूस्ट करना चाते हो तो विंकुल सई वीडियो पे आयो क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि FPS फोल गाइस के कैसे बूस्ट करने है पहले मेरा गेम प्ले कुछ इसा था आप देखी सकते हो कि गेम काफसा लैक कर रहा है कभी-कभी और इतने अच्छे FPS नहीं आ रहे हैं उसके बाद गाइस मैंने फोल गाइस को उप्टिमाइस करा और मेरे FPS कुछ ऐसे हो गए अब आप देख सकते हो कि FPS कितने बढ़िया आ रहे हैं और गाइस पुरी तरगे से गेम को मैंने उप्टिमाइस कर दिया अगर आपके बस पुराना PC भी है न तो भी गाइस आप ये स्टेप सोलो कर सकते हो और अपने पुराने PC में फोल गाइस को चला सकते हो तो इस वीडियो में basically दो स्टेप होने वाली है बाकी एक bonus स्टेप भी है जो कि guys मैंने गिनी नहीं पर वो भी काम आएगी तो mainly दो स्टेप है तो चलते हैं पहली स्टेप पे जो पहली स्टेप है guys वो फोल गाइस की normal settings है जो कि guys आप भी कर सकते हो पर guys मैं आपको सही तरीके से बताता हूँ कि केसे करनी है तो फोल गाइस को यहाँ पर मैं open कर लिया है और यहाँ पर मैं graphic setting में चला गया हूँ अब guys सबसे पहले आपको देखेगा यहाँ पर display आप display जितना कम रखोगे न उतने fps आपको मिलेंगे मेरे यहाँ पर 1080p set है 1080p से मैं कम कर दूँगा मैं चले जाओगा 720p पर यह मेरे इसमें सबसे कम है अगर आपके इसमें और भी कम हो रहे हैं तो आप उस पर भी जा सकते हो पर 720p मेरे इसमें हो रहे हैं उसके बाद guys जो setting मैं कर रहा हूँ वो आप copy कर लेना एक एक करके बताऊंगा तो वीडियो काफ़ जादा लंबी बन जाएगी तो जो setting में ने करिए जस्ट copy कर लेना उसके बाद guys हमारी step 1 यहाँ पर complete होती है अब इस step के बाद भी अगर आप game खेलोगे fall guys तो आपके fps में थोड़ा boost आएगा पर इतना मज़ा नहीं आएगा तो उसके लिए guys हम यहाँ जाना पड़ाएगा step 2 पे step 2 में guys हम यहाँ पर windows के कुछ tweaks करने वाले जिससे ही guys और हमारे fps boost होंगे अब guys step 2 में हमें यह करना है सबसे पहले हमें जाना है windows की setting में यहाँ पर हमें जाना है display पे display में guys यहाँ पर आपको दिखेगा graphics ग्राफिक्स में guys आपको जाना है और यहाँ पर बहुत सारे आपको games दिखेंगे जो भी आपके PC में installed है पर आपको select करना है यहाँ पर fall guys पर और यहाँ पर option पर क्लिक कर देना है यहाँ पर आपके सामने तीन option आएंगे एक आएगा window can decide second आएगा power saving और third आएगा guys आपके सामने high performance तो high performance में आपको click करके okay कर देना है जिससे यह होगा कि आपका CPU और आपका GPU अब सिर्फ game के लिए concentrate हो गए जब भी आप game चलाओगे ना तो आपको high performance मिलेगी और यह reality में काम करता है guys आप दोनों करके देखना है एक बार power saving में गेम चलाना और high performance में चलाना आपको जो FPS मिलेंगे ने ज्यादा वो high performance में मिलेंगे यह भी जरू करके आप देख सकते हो और यह setting कापी important है तो guys यह थी second step आप एको tweak के छोटा सा जो की bonus step बान सकते है वो यह है कि जब भी आप fall guys play कर रहे हो ना तो आपकी जो fall guys की priority ना उसक concentrate हो जाएंगे आपके game को चलाने में और आपको यहाँ पर FPS में थोड़ा increase होगा और FPS थोड़ा बहुत यहाँ पर आपका boost होगा आप guys जो मेरा आपको यह तीनो setting बताई ने यह तीनो setting आप कर लोगे ना तो आपके FPS double भी हो सकते है या फिर आपके FPS 50% से भी ज़ादा हो तो मेरे पहले जो FPS आ रहे थे वो आ रहे थे 30 से 32 उसके बाद जब मैंने यह आली optimization करी तो मेरे FPS यहाँ पर 60 के पार चले गए तो मेरे लिए FPS double हो गए किस के लिए FPS डबल नहीं होंगे उनके थोड़ा से जाधा बढ़ जाएंगे तो guys हर PC के लिए यह अल्टर करता है पराने PC में भी चल जाएगा तो hopefully आपको यह आली वीडियो पसंद आईए होगी वीडियो पसंद आईए हो तो like जरू करते न और guys gameplay आप देखी पा रहे होंगे screen पर की gameplay कितना बड़े चल रहा है और मुझे यहाँ पर जो FPS मिल रहे है वो 60 plus मिल रहे है और guys इस topic के regarding कोई भ झाल